नवाजद्दिन सिद्धिकी की वाइफ आलया सिद्धिकी ने नवाजद्दीन की फैमिली पर लगाया फिजिकल टॉर्चर का अलिगेशन आलया का कहना है कि नवाज की पहली वाइफ भी सेम रीजन्स की वजह से ही नवाज से अलग हुई थी वेल नवाज उद्दीन सिद्धिकी और उनकी वाइफ आलिया सिद्धिकी अपने डिवोस की न्यूस के चलते पिछले कुछ दिनों से सुर्खियों में है और अब नवाज की वाइफ आलिया ने नवाज की फैमिली पर उन्हें mentally और physically torture करने का allegation लगाया है आलिया का कहना है कि नवाज ने खुद कभी उन पर हात नहीं उठाया but she did mention that his brother raised his hand on her साथ ही आलिया का ये भी कहना है कि उनके और नवाज के बीच शुरुआच से ही problems थी लेकिन उन्होने चीज़ों को हैंडल करने की कोशिष की और साथ ही उन्हें छपा कर भी रखा आलिया सेद, He, Nawaz, had never raised his hands on me but the shouting and arguments had become unbearable. You could say though that only that was left. Yes, but his family has mentally and physically tortured me a lot. His brother had even hit me. His mother and brothers and sisters-in-law used to stay with us only in Mumbai. So I've been bearing a lot for too many years. His first wife had also left him for this reason alone. It's a pattern. There are already seven cases registered by the wives of their house against them. And four divorces have taken place. This is the fifth one. It's a pattern in this family. आलिया का ये भी कहना है कि वो अपने बच्चों की सोल कस्टडी चाहती हैं. क्यूंकि उनके अकोर्डिंग नवाज अपने दोनों बच्चों की ना ही केर करते हैं, ना ही पिछले कुछ महीनों में वो उनसे मिलने आए हैं. She said, However big an actor you've become, what's the point if you're not a good person? What's the point if you can't respect your wife and kids? Our kids don't even remember when their father last visited them. It's been 3-4 months since he's met his kids. But he doesn't care. So even the kids have become used to it. And don't ask for him. I want sole custody of my kids. आपको बता दें कि अब तक नवाज अदिन सिदिकी ने आल्या सिदिकी के किसी अलिगेशन का जवाब नहीं दिया है. और फिलहाल वो अपनी मदर की बिमारी की वज़े से उत्तर प्रदेश के स्मॉल टाउन बुधाना में रह रहे हैं. वहीं Bombay Times के साथ चैट के दौरान आल्या सिदिकी मेंशन अब देखना ये होगा कि अपनी वाइफ के लगाए अलिगेशन पर नवाज किस तरह से रिप्लाई करते हैं और कब तोड़ते हैं अपनी चुप्पी?